करक रासी वालों के लिए आज आपका मैं सब्ता एका बड़न करने जा रहा हूं करक रासी का स्वामी होता है चंद्रमा करक रासी से चंद्रमा जिस दिन आपका 288 तारी को जो चंद्रमा आपकी रासी से दसम इस्तान पर जाएंगे दसम इस्तान पर चंद्रमा होने से आपको विशेश अच्छा फ़क देंगे दसमे कर्म इप शितम आठ तारी को भोत अच्छा आप काम करेंगे और आपको जया सो प्रसंसा होगी कर्व छेत्र में दिकास होगा, और उसके पशचात दस में आड़ता है। नो और दस तारीक को एकाद से सरवला भशम, दस और ग्याना तारीक को नो और दस तारीक को सप्रकार का रावदाईक सिद्ध होंगे चंद्रमां। इस रिकार से दोनों दिन आपके बहुत मंगल वेश बीचने वाले हैं, कि चंद्र देव आपके उत्तम फंदेने वाले हैं, तो नो जश्ची के हो ग्यारा और वारा तारी को यही चंद्रमा, जब तृतिये धन्संपत्ति, चतुर्से का लहागमा, चतुर्स हो जाएंगे, उ जो हारिक रूप से पलेशा नहीं आचक दियेंगे, चीछ से विवाद हो चकता है, उसे शावधा पहना है, दिन ठीक नहीं है, उसके बाद 13 और 14 तारीक आपको बहुत मंगर में दीपावणी उस्व मनाएंगे, क्योंकि उस्व में आपका जो चंद्रमा है, सब पंच में ज्यान अगर जिच्च विवेख होगा, धार्मिक मन लगेगा, धार्मिक कारी करने में प्रसंसर होगी, अनेक परकार से सुख, स्वांती, समर्दी का दिन बीतेगा, इस परकार से आपका चंद्र देव बतनाया, और सूर्य देव आपकी राशी कर्ग से कर्ग सिंग कन्या तोला चोथे हैं, चतुर सूर्य आपके सुख में बादा पहुंचाने बाले हैं, माता को खास करके कष्ट दायक बनेंगे, और पिता के लिए भी ठीक नहीं है, माता पिता के लिए चंद्रमा पिता का कारग रह होता, वो नीच रासी का होता, इसलिए पिता से भैमन और गुरू-देव आपकी रासी करक है, करक रासी से गुरू-देव आपके करक, सिंğ्झ, कन्या तोला, बिष्ट्रे को ध्लू। चटमे चल रहे हैं, चटमे जब गूरु ओंगे, तो चटमे गुरू आपको मंगल कारी में जात्रा कराएंगे, मंगल कारियों में खर्च कर आपके यही गुर्देव जासो इस्थाई प्रापर्टी बनाने वाले रहेंगे, प्रापर्टी से संबंदित कोई नया लेंदेन होगा, उसमें आपको सफ़ता मिलेगी, और परिजनों का पूरा सहयों गुला, भरपूर सहयों कारक बनाएंगे, और साथ साथ में यही गुर्देव जवसो आपके जवसो एकाद भावन बैट करके, यहां से पंचम दिष्टी से जवसो बार में भाव को देख रहें, उत्तम फदाय केंगे, सुख संपत्ति के लिए भी ठीक है, इस प्रकार से चंद्रदेव भी आपके मनों का मतब यह गु पत्नी की सुख विदान प्रापत होती है, पत्नी की पूर्टी करेंगे, जिनका विवाय नहीं हो दा तो विवाय का योग बना देंगे, जैनिक आई की गती को बढ़ा देंगे, लेकिन भाग का विनास करने बाले हैं, भाग में थोड़ी पने सानी कर दाएंगे, चोड़ पहुचा है लगाग भूआ जहां भाग है वहाँ पर आग लग जाएगी, इस प्रकार से जहां लगाव भाग होही लगी आग, इस प्रकार से बादा attachments को देख रहे हैं, और स्नीरफ्थान को देख रहे हैं, इसलिए स्वास्तिसम्ज मर्धि, थोड़a साफधान रहना है, प्रफाव दिखाया और राहु देव आपकी राशी से एकाद से सर्वलाभम सप्रकार से लावदाइक से दोंगे राहु आपकी राशी से ग्यार में होने से अचानक कुछ बड़ा लाव हो सकता है अचानक आपको पैसे का लाव हो धन का लाव हो बस्तू का लाव हो व्यक्ति पूरा सब्ता लाब के दिश्टी से अचानक होने वाले लाब से आपको प्रसंद रहना चाहिए इस पर राहू का कारी भी अच्छा होने वादा है इस पर मंगल कामना करतम आपका सब्ता है बंगल मैंदीते इनी मंगल कामनाओं के साथ हरी ओ